क्या आपको भी सांस पूलनी की समस्या है? थोड़ा भी चलते हैं सांस पूल जाती है सीडियां चड़ते हैं तो सांस पूल जाती है थोड़ा सा काम कर लेते हैं तो सांस पूल जाती है अगर ऐसी कोई समस्या आपके सामने आ रही है तो आज मैं आपके साथ ऐसा नुस्खा शेयर करने वाली हूँ जिससे आपको इस समस्या में निजात मिलेगा कुछ चीजे बताऊंगी जिसको करने से आपकी ये समस्या बहुत जल्दी खतम हो जाएगी साथ ये दो नुस्खे बताऊंगी वो भी बहुत ही आसान है और इसे रेगुलर आप करते हैं तो आपकी सांस फूलने की समस्या बहुत जल्दी खतम हो जाएगी तो आएए देखते कौन-कौन से नुस्खे में आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ हाई फ्रेंस मैं गीता वर्मा गीता किनो रेसिपी हिंदी में एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत करती हूं अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा दूसरों के साथ शेयर करिए का कॉमेंट करिएगा और चै तर बैठे रहते हैं कोई exercise नहीं करते हैं ऐसे लोगों को जल्दी सास की problem होती है या फिर कुछ लोग जो बीमार रहते हैं उनको सास की दिकत हो सकती है दिल की बीमारी हो उनको सास की दिकत हो सकती है किसी प्रकार की allergy हो तो वो भी आपके सास की दिकत दे सकता है टीबी वाल सबसे पहले तो अपने जीवन में व्यायाम यानि exercise का महत्व समझे ज्यादा नहीं तो थोड़ी exercise ज़रू करें प्राणायाम अनिलोम विलोम या फिर थोड़ा पैदल चल सकते हैं इससे आपकी समस्या में बहुत ही फरक पड़ेगा आपको सांस की समस्या जो है वो धीरे-धी कम हो जाएगी साथ ही मैं दो घरेलून उसके भी आपके साथ शेयर कर रही हूं जिसके लिए सबसे पहले मैंने यहां पे लिया है लैसुन की कलिया लैसुन जो होता है बहुत जादा हेल्थ के लिए अच्छा होता है इम्रिटी बूस्टर होता है हमारे बलड प्रेशर को कं करता है कैंसर से बचाता है इसमें बहुत सारी एंटिबायोटिक प्रॉपटी होती है जो की बहुत सारी बीमारियों से हमें बचाते किसी प्रकार का इंफेक्शन है आपको सांस में दिक्कत है यह सबको दूर करता है क्योंकि इसमें उते हैं बहुत सारे एंटि आक्सिडें तो ये उसे खतम करने में बहुत जदा मदद करता है साथ ही है हमारी बॉडी को डीटॉक्स करता है यानि कि जो भी गंदगी हमारे शरीर में जमा हो गई है जिसकी वज़े से बिमारिया हो रही है उन्हें भी ये साफ करता है तो आपको क्या करना है एक कली लहसुन की सुबह सुबह निहार मूह आपको खानी है और पानी पी लेना चबा के भी खा सकते हैं निगल भी सकते हैं ठीक है अब अगला जो नुस्खा है उसके लिए मैंने यहां पर तुलसी के पते लिए हैं तुलसी को queen of herbs भी बोला जाता है सभी जानते इसकी पूजा होती है और health के लिए ब को निजात दिलाता है खासी जुकाम के लिए तो सभी जानते हैं कि काड़े वगर में हम इस्तमाल करते हैं उससे भी निजात दिलाता है सांस की कोई भी दिकट हो उसे दूर करने में यह बहुत जादा मदद करता है कैंसर से बचाती है तुलसी हाट की प्रॉब्लम है उसे दूर करती है डायबिटेज वालों के लिए बहुत ही अच्छी होती है साथ ही पत्थरी वालों के लिए भी बहुत अच्छी होती है तो यहां पर मैंने कुछ तुलसी के पत्थे तोड़ लिए हैं सबसे पहले इसे क्या करते हैं बहुत लोग पौदे में से तोड़ा और चब पेस्टिसाइड भी हो सकते हैं तो कभी इसे डारेट यूज ना करें अच्छे से दो से तीन बार दो लें और सुबह आपको क्या करना है चार से पांच पतियां अगर आप ऐसे खा सकते हैं निगल सकते हैं इसे तो निगल लेजिए क्योंकि तुल्सी को चबाते नहीं है या फर जीस जैसे मैं बतारी हैं वैसे कर सकते हैं निहार मुउँ से खाना है और आपको इससे बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे बहुत सारी बीमारियों से आफ बचे रहेंzkे और जो सांस की दिक्कत आ रही है वह तो बहुत जदी खतम हो जाएगी ऐसे हल्का उलका सा इसे क तुलसी के पत्तों को चार से पांच पत्ते हलके हलके कूट रीजें कोटने के बाद इसे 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 करना है वह भी मैं आपको बताती हूं तो इसका हमें जूस वगरा कुछ नहीं निकालना है फ्रेश पत्तियां लीजिए और इस तरह से करेश कर लेजिए यहां पर देखे मैं इसका कुटी हुई पत्तियां वो इसके अंदर डाल देंगे इसमें आँग नेएं कोई जूस वगरा नहीं निकला है दोकूंकि कैसे लेना है वो मैं आपको बतातु होँगे四चे वचिछ चीज जो मैं यहां पर इस早 confession की वाली हूं, वो भी बहुत ही काम की है, वो है शहद, शहद पर आप चानते हैं, खासी जो काम के लिए बहुत अच्छी माने जाती है, कोई भी रैस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो, सास से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, वो भी ये दूर करती है, तो आपको क्या करना है, इन तुलस बनाना है, और फ्रेश ही यूज करना है, जब आप सुबह उठते हैं, फ्रेश होने के बाद, आपको ये तुलसी के पत्ते, इस तरह से कूट लेने है, शहद मिला लेना है, और इसे एक चमच ले लेना है, इसे चबा चबा के आप खा लीजे, ठीक है, और उसके बाद ना तो कोई पानी पीना है, आधे घंटे तक कुछ भी खाना पीना नहीं है, आधे घंटे बाद ही आपको नाश्टा करना है, तो इस तरह से इस रेमेडी को यूज करिए और लिखके बताए कैसी लगी